स्वागत है भाई एक और शानदार वीडियो में। एंड ये जो की आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये आपकी बिलोंग करती है इस प्रोडक्ट को। महिंद्रा थार हमारे सामने खड़ी है, बेस वेरिएंट ये खड़ा हुआ है ए एक्स डीजल के अंदर, रियर व्हील ड्राइव ये गाड़ी है। Eleven lakh twenty five thousand जो एक्स शोरूम आपका ऑनलाइन आता है वो इसी वाले वेरिएंट का है। And value for money variant ये मेरे हिसाब से खड़ा हुआ है। डीजल एंड पेट्रोल दोनों में आपको रियर व्हील ड्राइव देखने को मिल जाएगी, बट जो भाई आपकी पेट्रोल है वो आपको ओनली टॉप वेरिएंट के अंदर मिलने वाली है, एल एक्स के अंदर मिलेगी एंड वो भी आपको ऑटोमेटिक के साथ मिलेगी, मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ नहीं मिलने वाली है, जबकि ये अपनी मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ खड़ी है। एंड ये कुछ इस तरीके की रियर लुक आपको मिल जाती है गाड़ी की। रियर व्हील ड्राइव की बेजिंग आपको मिल जाती है राइट साइड में। And eleven lakh twenty four thousand ex showroom cost करता है इस वाले वेरिएंट का। अब इस प्राइस पॉइंट पर आपको क्या कुछ फीचर इस गाड़ी के अंदर देखने को मिलते हैं, क्या कुछ माइलेज है, क्या कुछ स्पेस है, सारी चीज़ें वीडियो में कवर करने वाले हैं। वैसे भाई फीचर्स वगैरह नहीं देखते हैं, जो थार लवर्स हैं उन्हें सिर्फ चाहिए थार। अब उसमें फीचर क्या है क्या नहीं है, क्या प्राइस है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उन्हें सिर्फ थार चाहिए। बट स्टिल इसमें आपको क्या कुछ फीचर देखने को मिल जाएंगे, सारी चीज़ें वीडियो में कवर करने वाले हैं। वीडियो के एंड तक बने रहो। ये की से स्टार्ट करते हैं भाई, कुछ इस तरीके की दो आपको फिलिप की के साथ की देखने को मिलती है, एक आपकी रिमोट सेंटर लॉकिंग के साथ आती है, लॉक अनलॉक, एंड ये सेंटर में आपको मिल जाता है स्टार। ये आपकी गाड़ी आइडेंटिफाई वगैरह करने के लिए, लाइक पार्किंग में गाड़ी खड़ी है, बहुत सारी गाड़ी खड़ी है आपको मिल नहीं रही है, तो ये वाला प्रेस करके आपके जो हज़ार बटन वगैरह है वो आपके ऑन हो जाते हैं। एंड ये आपकी बिल्कुल सिंपल आती है, इसमें रिमोट सेंटर लॉकिंग वगैरह कोई भी बटन आपको नहीं मिलते हैं। एंड की को रखते हैं पॉकेट में। फ्रंट लुक की बात करते हैं भाई, कुछ इस तरीके की एग्रेसिव सी फ्रंट लुक आती है। फ्रंट से जो आपका फ़र्क आता है बेस वेरिएंट ए एक्स में एंड एल एक्स में टॉप में, वो सिर्फ आपका फॉग लैंप का है मेन। तो इसमें आपको फॉग लैंप नहीं मिल रहे हैं, टॉप में आपको मिल जाते हैं फॉग लैंप। एंड एक छोटा सा फ़र्क एक और आता है, यहाँ पर जो आपको ये डी आर एल दिए ये आपको हेलोजन बल्ब के साथ दिए हैं, जबकि टॉप में आपको जो एल एक्स में मिलते हैं वो एल ई डी मिल जाते हैं। तो सारी चीज़ें मैं आपको साथ में बताता रहूँगा भाई क्या कुछ फ़र्क आपका रहने वाला है। सेंटर में आप देखते हैं तो मैट फिनिश के अंदर आपको मिलती है रेडिएटर ग्रिल एंड ये भाई जो आपकी जाली दी है ये भी मतलब ठीक है भाई, ये आपका सेफ रहने वाला है रेडिएटर। अदरवाइज भाई चलते टाइम कुछ भी चीज़ अंदर जाके इस पर रेडिएटर पर लग सकती है, डैमेज थोड़ा कर सकती है इसको। सेंटर में आपको मिल गया क्रोम के साथ महिंद्रा का लोगो। हेडलैम्प्स की बात करें तो हेलोजन बल्ब के साथ आपको मिलने वाले हैं हेडलैम्प, हेलोजन बल्ब के साथ आपके डी आर एल हो गए एंड टर्न इंडिकेटर आपका इधर हो गया। फॉग लैंप वगैरह मिसिंग है भाई, टॉप वेरिएंट में आपको मिलते हैं, या फिर आप एसेसरीज में अलग से लगवा सकते हैं। करीब साढ़े आठ से दस हज़ार रुपये के आपके फॉग लैंप लग जाएंगे शोरूम से ही। एंड अब बात करें इंजन वगैरह की, तो डीजल में अगर आप जाते हैं तो भाई फोर रियर व्हील ड्राइव के अंदर आपको मिलता है 1.5 लीटर का इंजन, जबकि फोर बाई फोर में आपको मिल जाता है 2.2 लीटर का। एंड अगर आप जाएंगे रियर व्हील ड्राइव के अंदर पेट्रोल के अंदर, तो उसमें आपका सिंगल इंजन ऑप्शन है 2 लीटर का, वही आपका फोर बाई फोर में रहने वाला है एंड वही आपका रियर व्हील ड्राइव के अंदर रहने वाला है। एंड ये कुछ इस तरीके की साइड प्रोफाइल आती है अपनी पूरी गाड़ी की। टायर साइज़ की बात करें तो स्टील रिम के साथ आपको मिलता है आर सिक्सटीन का टायर साइज़, जबकि टॉप वेरिएंट में आपको अलॉय के साथ मिल जाता है आर एटीन का। बाकी जो भाई मॉडिफाई वगैरह कराते हैं उनके लिए बेस्ट है, तो ज़्यादा दुख भी नहीं होगा इनको चेंज कराने में। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स मिलती हैं एंड रियर में आपको मिलने वाली है ड्रम।
टर्न इंडिकेटर आपको फेंडर पर मिलेगा एंड ये फुट स्टेप या साइड स्टेप भी आप इनको बोल सकते हो, ये आपको स्टॉक मिल जाते हैं कंपनी फिटेड। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 226 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिलने वाला है। डिवाइडर से कुदा दो भाई, कहीं से भी कुदा दो, ग्राउंड क्लियरेंस से इस गाड़ी में कोई दिक्कत नहीं है। ओ आर वी एम आपको मैट फिनिश के अंदर ब्लैक मिलते हैं एंड ये बिल्कुल आपको सिंपल मिलने वाले हैं, कोई एडजस्टेबल फोल्डेबल वगैरह कुछ नहीं है। थार की ब्रांडिंग आपको इधर देखने को मिल जाएगी। डोर हैंडल आपको मिल जाते हैं मैट फिनिश के अंदर ब्लैक एंड 57 लीटर का आपको फ्यूल टैंक मिलने वाला है, चाहे पेट्रोल हो चाहे डीजल हो। एंड ये कुछ इस तरीके की रियर प्रोफाइल आती है अपनी पूरी गाड़ी की। सेंटर में आपको मिल जाता है spare wheel mounted, same size का है स्टील रिम के साथ। एलईडी टेल लैंप आपको मिलते हैं, ये आपका टर्न इंडिकेटर हो गया एंड ये हो गया आपका रिवर्स फॉग लैंप, दोनों ही साइड आपको मिल जाता है। रिफ्लेक्टर वगैरह बिल्कुल आपको बॉटम में दिए हैं एंड दो आपको मिल जाते हैं रिवर्स पार्किंग सेंसर। एंड ये बूट ओपन करने के लिए इधर आपको डोर हैंडल मिल जाता है एंड गाड़ी लॉक है तो आप की से भी इसको ओपन कर सकते हैं या फिर गाड़ी आप अनलॉक करके ओपन कर सकते हैं। एंड बूट आप कुछ इस तरीके से ओपन करेंगे एंड ये आपका जो रियर ग्लास है ये आपको कुछ इस तरीके से ओपन करना होता है। ये कुछ इतना बड़ा आपको बूट स्पेस देखने को मिलता है। बूट स्पेस तो भाई नाम का ये सिर्फ पिट्ठू बैग वगैरह ही आप यहाँ पर कुछ रख पाएंगे या फिर आप अपनी जो सीट है इनको फोल्ड कर सकते हैं। फिफ्टी फिफ्टी फोल्ड के साथ आती है, तब कुछ आपका स्पेस यहाँ पर बन जाता है इनको फोल्ड करने के बाद। एंड डिफॉगर आपको मिल जाता है बट वाइपर वगैरह आपको नहीं मिलेगा। हाई माउंटेड स्टॉप लैंप आपको इधर मिल जाता है। एंड ये आगे अभी हम इंटीरियर में पूरा मैट फिनिश के अंदर आपको सिंगल टोन ब्लैक इंटीरियर देखने को मिलता है। डोर्स वगैरह आप देखते हैं तो सेम पैटर्न के साथ पूरे मैट फिनिश के अंदर ब्लैक आपको मिलते हैं। सॉफ्ट टच वगैरह का यूज़ कहीं भी नहीं किया है। ग्रिप हैंडल इधर मिल जाता है। करीब एक लीटर की बोतल आप यहाँ पर रख पाएंगे, कुछ इतना स्पेस है। एंड यहाँ पर आप और कुछ सामान रख सकते हैं, कुछ इतना स्पेस आपको मिलता है। डोर लॉक आपके आते हैं मैट फिनिश के अंदर ब्लैक। एंड अब बात करें सीट्स वगैरह की तो फुल्ली फैब्रिक सीट मिलती है। ये भाई अभी जो है आपका लेदर कवर यहाँ पर चढ़ाया हुआ है, ये आपका एसेसरी पार्ट है, डिलीवरी के लिए गाड़ी रेडी होनी बाकी है। करीब दस पाँच सौ के आपके लगते हैं शोरूम से। एंड क्वालिटी मेरे को सीट कवर्स की काफ़ी अच्छी लगी, मतलब कोई दिक्कत नहीं है भाई। जो कंपनी फिटेड आपके आते हैं ना, जो आपकी अर्थ एडिशन आई है उसी टाइप के आपको सीट कवर मिलते हैं। सिक्स वे मैनुअल एडजस्टेबल के साथ आपको ड्राइवर सीट मिलती है। कुछ इस तरीके से बार बार पंप करने के बाद हाइट अकॉर्डिंग आप अप डाउन एडजस्ट कर पाएंगे। Driver and co driver headrest आपको हाइट एडजस्टेबल मिल जाते हैं। एंड अब बैठते हैं गाड़ी के अंदर। तो स्टीयरिंग व्हील आप देखो यार, पूरा राउंड शेप में स्टीयरिंग व्हील आपको मिलता है। सेंटर में आपको मिल जाता है महिंद्रा का लोगो, टिल्ट फंक्शन के साथ आता है, height according up down adjust कर पाएंगे। बाकी कंट्रोल्स वगैरह आपको कुछ नहीं मिलते हैं स्टीयरिंग पे। एंड राइट साइड आप देखते हैं तो आइडल स्टार्ट स्टॉप आपको मिल जाता है। एंड ये कुछ एम आई डी के कंट्रोल आपको इधर मिलेंगे। एंड ये लाइट लेवलर आपका हो गया। एंड अब इग्निशन कर लेते हैं ऑन। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको दिखा दूँ एंड ये कुछ इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मिलता है, फुल्ली एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया है। लेफ्ट में आपका आरपीएम मीटर हो गया, राइट में आपका स्पीडोमीटर हो गया एंड ये सेंटर में आपको थ्री इंचेस का डिजिटल डिस्प्ले मिलता है। ब्लैक एंड वाइट ये है, डोर वगैरह ओपन है, कितने किलोमीटर गाड़ी चली है, कितने किलोमीटर गाड़ी चल सकती है एंड ये फ्यूल गेज हो गया, ये टेम्परेचर हो गया, ये कुछ इन्फॉर्मेशन आपको इधर दिख जाती है। एंड सेंटर में आप देखते हैं तो भाई इंफोटेनमेंट वगैरह आपका मिसिंग है, बेस वेरिएंट है, आप ऐसा सीरीज में लगवा सकते हैं, आपकी चॉइस है, आप एंड्रॉइड लगवाते हैं, विद रिवर्स पार्किंग कैमरा भी लगवा सकते हैं, करीब तीस हज़ार रुपये कॉस्ट करता है, या फिर आप नॉर्मल लगवा सकते हैं। एसी पैनल आपके इधर हो गए, मैनुअल एसी आपको मिलता है एंड ये वाले कुछ कंट्रोल मिल जाते हैं। ये तीन आपके जो हैं डमी हैं, hazard button, traction control, hello hill descent control and ये लॉक अनलॉक के लिए आपको इधर मिल जाता है। एंड इधर आप देखते हैं ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिलता है, कोई यूएसबी पोर्ट वगैरह नहीं मिलेगा। कुछ इधर स्पेस आपको मिलेगा फ़ोन वगैरह रखने के लिए। सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी खड़ी है, मैनुअल हैंड ब्रेक दो आपको मिलती हैं, पावर विंडो भाई सेंटर में मिलते हैं, बिल्कुल अल्टो टाइप के कंट्रोल विंडोज़ पर आपको नहीं दिए हैं। एंड दो आपको मिल जाते हैं कप होल्डर एंड आर्मरेस्ट वगैरह अगर आप लगवाना चाहें शोरूम से तो करीब भाई आठ हज़ार रुपये का आपका लगता है एंड इन कप होल्डर्स में आपका वो फिट हो जाएगा शोरूम से अगर आप लगवाते हैं तो। बाकी ये कप होल्डर आपके फिर ख़त्म हो जाएंगे। टॉप पर आपको एक आई मैनुअल डिमिंग फंक्शन के साथ मिल जाता है I R V M and again dashboard आप देखते हैं पूरा सिंगल टोन मैट फिनिश के अंदर ब्लैक एंड ये एक को ड्राइवर के लिए हैवी सा हैंडल इधर मिल जाता है भाई, इसको पकड़ के आप आराम से बैठ सकते हैं ऑफ रोडिंग करते टाइम। वैसे रियर व्हील ड्राइव में ऑफ रोडिंग तो क्या ही होगी, बट फिर भी भाई अगर आप ऊंचे नीचे रास्ते पे उस जिस तरीके से ड्राइव करते हैं तो ये आपके काफ़ी काम आने वाला है। एंड ग्लव बॉक्स की बात करें तो बहुत बहुत ज़्यादा छोटा आपको ग्लव बॉक्स मिलता है, कोई लेडीज़ वॉलेट वगैरह या अपना वॉलेट कॉइन वगैरह कुछ ऐसा सामान आप यहाँ पर रख पाएंगे। एंड ये लॉक फंक्शन के साथ आता है, आप इसको लॉक भी कर सकते हैं। एंड अब चलते हैं रियर वाली सीट पर। रियर में आपको क्या कुछ स्पेस मिलता है वो और दिखा दो। उससे पहले अपनी ड्राइवर सीट को कर लेते हैं हाइट अकॉर्डिंग एडजस्ट। एंड ये रियर वाली सीट एक्सेस करने के लिए आपको को ड्राइवर सीट से कुछ इस तरीके से इस सीट को फोल्ड करना होता है और कोई ऑप्शन नहीं है। एंड ये कुछ आपका स्पेस बन जाता है इनग्रेस के लिए, थोड़ा सा कम है, आपको इनग्रेस एंड ईग्रेस में दिक्कत होने वाली है। बाकी भाई ली है थार तो एडजस्ट तो करना ही होगा। एंड स्पेस एक बार देख लेते हैं। नी रूम अगर मैं आपको दिखाऊं तो कुछ इस तरीके से हाथ ओपन करने के बाद ये कुछ आपका इतना नी रूम यहाँ पर बचता है, तो ये तो यार काफ़ी अच्छा मेरे को लगा। एंड जो ड्राइवर सीट हमने एडजस्ट की है, मेरी हाइट के हिसाब से एडजस्ट की है, मेरी जो हाइट है 5.6 फीट है, तो उस हिसाब से आपको बेस्ट नी रूम ये मिलता है। एंड थाई सपोर्ट भी आपको अच्छा खासा मिलता है, मेरे पैर पूरे आराम से रिलैक्स यहाँ पर आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी छः फीट का बंदा अगर बैठता है तो उसके लिए थोड़ा थाई सपोर्ट कम हो सकता है, उसके पैर फिर कुछ इस तरीके से यहाँ पर आएंगे। शोल्डर रूम अच्छा खासा मिलेगा, जिस हिसाब से फोर सीटर गाड़ी है, दो लोग आप यहाँ पर बैठ पाएंगे, दो लोगों की जगह दी है तो दो लोग तो ईजिली बैठ पाएंगे। बाकी इमरजेंसी में आप तीन एडजस्ट हो सकते हैं, बट उसमें भाई दिक्कत आपको होने वाली है, तीन लोग जो हैं बिछ कुछ के एडजस्ट हो पाएंगे, आराम से आप नहीं बैठ पाओगे। दो हेडरेस्ट जो हैं आपको हाइट एडजस्टेबल मिलते हैं एंड ये वाला पोर्शन आपका दोनों का ही आपका रिक्लाइन मिलता है, आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं। एंड ये जो भाई आपके टायर्स की जगह दी है, यहाँ पर आप आर्मरेस्ट लगवा सकते हैं दोनों ही साइड।
ये आपको शोरूम से अगर आप लगवाते हैं तो करीब आपको तेरह हज़ार रुपये के पड़ने वाले हैं, विद टू कप फोल्डर्स आपके लग जाते हैं एंड यूएसबी पोर्ट वगैरह भी आपको मिल जाता है फ़ोन वगैरह चार्ज करने के लिए, दोनों ही साइड आपके आर्मरेस्ट लग जाएंगे। बाकी अगर आप लगवाते हैं आफ्टर मार्केट तो ये भाई आपका सात हज़ार के आसपास, छः सात हज़ार के आसपास आपका काम हो जाएगा। अब आपकी चॉइस है, आप शोरूम से लगवाते हैं या फिर आप आफ्टर मार्केट लगवाते हैं। एंड स्पेस वगैरह भाई ठीक है, अगर दो लोग बैठते हैं तो ईजिली बैठ पाएंगे, कोई दिक्कत मेरे को नहीं लगी। तो यार ये थी आपके सामने Mahindra Thar base variant A X rear wheel drive के अंदर, डीजल के अंदर ये गाड़ी खड़ी है। एंड अगर आप चाहते हैं कि भाई आपके पास थार हो एंड आपके पैसे भी ज़्यादा खर्च ना हो तो आपके लिए अच्छा ऑप्शन ये हो जाता है। सिर्फ दो ही चीज़ें आपको यहाँ पर चेंज करानी है, एक तो आपको फॉग लैंप लगवाने हैं आठ से दस हज़ार रुपये के हो गए, एंड दूसरा आपको लगवाने हैं अलॉय। अगर आप शोरूम से लगवाते हैं तो करीब आपके सत्तर हज़ार रुपये कॉस्ट करते हैं। आफ्टर मार्केट भाई आपकी चॉइस है, आप कितने इंच के लगवाते हैं, आप कुछ भी लगवा सकते हैं अपनी चॉइस से। तो फिर भाई आप कोई भी नहीं बता सकता कि आपका बेस वेरिएंट है, सिर्फ ये दो ही फ़र्क आपको मिलते हैं बाहर से देखने में, बाकी कोई फ़र्क नहीं मिलता। And eleven lakh twenty five thousand ex showroom cost करता है, सवा ग्यारह लाख रुपए। अगर आप जाते हैं ऑन रोड वगैरह पर तो करीब आपके दो लाख रुपए और खर्च हो जाएंगे insurance, registration and TCS वगैरह के, तो करीब सवा तेरह लाख रुपए तक ये गाड़ी आपको पड़ जाएगी। एंड मेरे हिसाब से इस प्राइस पॉइंट पर अगर आप थार लेना चाहते हैं तो भाई अच्छा ऑप्शन ये यहाँ पर हो जाता है। एंड माइलेज वगैरह भी गाड़ी की शानदार है। एयर जो क्लेम करती है 14.25 टू 16.5 तक एयर आई माइलेज क्लेम करती है। एंड इस वाले वेरिएंट की डीजल के अंदर रियर व्हील ड्राइव के अंदर आपकी 15.2 की एयर आई माइलेज क्लेम करती है। तो माइलेज वगैरह में भी डीजल में भाई कोई दिक्कत नहीं है। पेट्रोल की माइलेज थोड़ी कम आती है, कस्टमर फीडबैक उसके बहुत ज़्यादा कम तक आते हैं, छः सात या मैक्सिमम आपके नौ तक कस्टमर फीडबैक आते हैं, वो भी हाईवे पर। अगर आप चलते हैं लोकल में तो छः या सात यही कस्टमर फीडबैक आने वाले हैं। बाकी डीजल में आपकी माइलेज अच्छी है। बाकी आपको गाड़ी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। एंड वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.